क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले फंक्शन के ऊपर। तो मैं फंक्शन क्या है, वो फंक्शन को कैसे डिफाइन किया जाता है और इनबिल्ट कौन सा फंक्शन है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिए, आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा। तो फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो भी हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आपको फंक्शन देखने को मिलते हैं। तो फंक्शन से क्या होता है, डिफाइन कोई भी फंक्शन आप डिफाइन करो उससे क्या होता है, तो इससे आपका टाइम सेव होता है, आपको बार बार वो कोड को लिखना नहीं पड़ता है, बस उसे कॉल करना है। आप कोई भी प्रोग्राम बना रहे हो या फिर बहुत सारे प्रोग्राम बना रहे हो, आपको पता है ये पर्टिकुलर टास्क आपको बार बार हर प्रोग्राम में करना है, तो आप एक फंक्शन क्रिएट कर दोगे एक पाइथन की न्यू फाइल में, बस उसे इंपोर्ट करोगे और उसे कॉल करोगे, तो आपको बार बार वो दस लाइन, पाँच लाइन, छः लाइन का कोड लिखना नहीं पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है फंक्शन का। और कुछ इनबिल्ट फंक्शन जो हमें पाइथन में मिलते हैं। तो सबसे पहला जैसे मैं आपको बताता हूँ हम फंक्शन क्रिएट कैसे करते हैं वो भी बताऊंगा, और इनबिल्ट फंक्शन कौन से वो भी मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैं प्रिंट कराता हूँ, प्रिंट लेंथ, ये मेरा नाम है प्रिंट लेंथ महेंद्र, और इसे मैं सेव करता हूँ और रन करके आपको मैं दिखाता हूँ, फिर समझाता हूँ क्या है। तो मैंने रन किया, इधर एट वैल्यू आया। एट वैल्यू क्यों आया, मैंने इसका लेंथ फाइंड किया, ये देख सकते हो महेंद्र का लेंथ मैंने फाइंड किया, तो इसका टोटल कैरेक्टर है एट, तो ये मेरा एट वैल्यू आ गया। पर ये लेंथ क्या है, ये लेंथ एक फंक्शन है, आप देख सकते हो डिफाइन लेंथ ऑब्जेक्ट, तो ये इनबिल्ट क्रिएट हुआ एक फंक्शन है। और भी बहुत सारे, जैसे मैं आपको बता देता हूँ एच इक्वल टू फाइव और जे इक्वल टू एट, ये मैंने दो नंबर दो वेरिएबल के अंदर स्टोर करा दिया। अब मैं प्रिंट कराता हूँ इन दोनों का मैक्सिमम, और मैं इधर वेरिएबल बता देता हूँ, जैसे कि मुझे एच और जे, ये मैंने वेरिएबल बता दिए, इन्हें कौन से कौन से वेरिएबल है दो, और इसे मैं रन करता हूँ तो आप देख सकते हो मैक्सिमम मतलब सबसे बड़ा नंबर एट है हमारा, ये हमारा एट आ गया, और ये ऊपर का एट जो हमारा कैरेक्टर है वो वाला है, इसे मैं कमेंट कर देता हूँ। उसे सेव करके वापस से रन करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरा एट वैल्यू आ गया। और इधर आप मिनिमम भी चेक कर सकते हो, इधर मिनिमम, और इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ तो आप देख सकते हो ये फाइव, ये फाइव हमारा मिनिमम वैल्यू मतलब सबसे कम वाला वैल्यू आ गया। तो ये मिनिमम क्या है, ये मिनिमम भी आप देख सकते हो डिफाइंड फंक्शन जो कि इनबिल्ट बना हुआ फंक्शन ये पाइथन हमें प्रोवाइड करता है। अब हम अपना खुद का फंक्शन कैसे क्रिएट कर सकते हो, जैसे सबसे नॉर्मल एडिशन का फंक्शन कैसे क्रिएट कर सकते हो, तो इसे क्रिएट करना कैसे, डिफाइन आपको एडिशन ऑफ नंबर, तो इधर आपको अपने फंक्शन का नाम देना पड़ेगा। जैसे कि ये मिनिमम नाम दिया हुआ है, मैक्सिमम नाम दिया हुआ है, इस तरह आपको नाम देना पड़ता है अपने फंक्शन का। तो इधर मैं अपने फंक्शन का नाम दे देता हूँ, तो मैंने बहुत ही बड़ा और लंबा चौड़ा नाम दे दिया है, आप छोटा नाम दोगे तो भी नो प्रॉब्लम वर्क करेगा। तो आप देख सकते हो जैसे एडिशन ऑफ टू नंबर, तो इसका कलर और ये मिनिमम का कलर तो ये सेम टू सेम है। तो इधर दो नंबर का एडिशन कराना, तो मैं इधर दो कोई भी नंबर नाम का वेरिएबल बना सकते हो या फिर कुछ भी चीज़ बना सकते हो। तो मैं दो जैसे कि आई और जे ले लेता हूँ। आई और जे, तो मतलब इसके अंदर मैंने बता दिया कि आई और जे दो आर्गूमेंट कभी भी पास हो गए तो मुझे उनका नंबर एडिशन कराना है, पर एडिशन करना है इधर मुझे रिटर्न भी करना पड़ेगा। तो इधर रिटर्न आई प्लस जे, ये हमारा फंक्शन क्रिएट हो गया। ये हमने जो कि खुद फंक्शन क्रिएट किया। अब इसे हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, जैसे मैं कराता हूँ प्रिंट, बाद में फिर हमें क्या प्रिंट कराना, जैसे addition of two number, addition of two number, बाद में फिर मैं ये पैरेंथेसिस के अंदर दो नंबर दे देता हूँ, जैसे टू दे देता हूँ और मैं फाइव दे देता हूँ और इसे मैं सेव करता हूँ। तो आप देख सकते हो मैं टू और फाइव ये दो मैंने नंबर दिया तो इसका एडिशन हमें सेवन ये वैल्यू आ गया। तो इस तरह ये हमारा फंक्शन काम कर गया और ये फंक्शन जो हमने ऐड टू नंबर ये हमारे खुद ने फंक्शन क्रिएट किया, ये इस तरह फंक्शन बनते हैं। और आप ये फंक्शन में आपको कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेगी, कुछ चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेगी। जैसे कि मैं इधर से यूज़र से कुछ इनपुट लेता हूँ, तो मैं ना यूज़र से एक नंबर वन इक्वल टू इनपुट ले लेता हूँ। ये मैंने यूज़र से दो नंबर इनपुट ले लिया है। तो ये दो नंबर इनपुट लिया तो आपको इसका एडिशन कराने के लिए आपको आपने फंक्शन क्रिएट कर लिया तो आपको लगता रहेगा ये एडिशन हो जाएगा, पर ये एडिशन नहीं होगा क्योंकि आपको ये नंबर को इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। आप मल्टीप्लिकेशन करा रहे हो, डिवाइड करा रहे हो, कुछ भी करा रहे हो तो आपको ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी, आपको ये नंबर को इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इंटीजर में कन्वर्ट करना बहुत ही सिंपल है, आपको स्टार्टिंग में आई एन टी लगाना है और लास्ट में भी आपको पैरेंथेसिस मतलब आई एन टी लगाने के बाद पैरेंथेसिस लगाना तो पता चलेगा ब्रैकेट के अंदर के जो चीज़ है उसे इंटीजर में कन्वर्ट करना है। तो स्टार्टिंग में एंडिंग में पैरेंथेसिस लगाने के बाद इंटीजर लिख दीजिए, जो कि आई एन टी लिख दीजिए। इसके बाद फिर हम इसे फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। कैसे कॉल करना है, प्रिंट करके इस तरह भी कॉल कर सकते हैं या फिर इन दोनों नंबर का वैल्यू एक जगह स्टोर भी करा सकते हैं। तो मैं एक, एक जगह वैल्यू स्टोर करा देता हूँ, टोटल नाम का वेरिएबल क्रिएट करता हूँ और इसके अंदर मैं इन दोनों का वैल्यू स्टोर करा देता हूँ। तो इधर मैं अपने फंक्शन को कॉल करता हूँ। तो ये मैंने फंक्शन को कॉल किया, बाद में फिर हमारा पहला नंबर क्या है, नंबर वन, और इसे कॉमा मारता हूँ और बाद में फिर मैं नंबर टू। तो जैसे कि आप देख सकते हो इधर हमने आई और जे लिया, ये फंक्शन क्रिएट किया। तो इधर ज़रूरी नहीं कि हमें हर बार आई और जे लेना पड़ेगा, ये अपने आप मतलब अंदर इनबिल्ट में ही पता कर देता है कि आई की जगह पर ये नंबर वन है और जे की जगह पर नंबर टू है। उस बेस पे हमने जो नंबर एंटर किया है वो ले लेता है और इससे एडिशन करके दे देता है। अब मैं इसे रन करता हूँ और रन करके दिखाता हूँ और इधर मैं टोटल को प्रिंट करा देता हूँ जिससे आपको आउटपुट तो दिखेगा, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे आप भी। और ये ऊपर वाले को मैं कमेंट कर देता हूँ, वो मैं सेव करता हूँ। तो आप देख सकते हो एंटर द नंबर, तो सबसे पहला नंबर पूछा मैं फाइव एंटर कर देता हूँ, एंटर द सेकंड नंबर तो मैं फाइव एंटर कर देता हूँ और दोनों का आउटपुट हमें टोटल टेन मिल गया। तो आप देख सकते हो ये हमारा टेन आउटपुट प्रिंट हो गया है। और इधर आपको ये चीज़ याद रखना पड़ेगा, इंटीजर लगाना पड़ेगा। आप इंटीजर नहीं लगाओगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ क्या प्रॉब्लम होएगा। जैसे कि मैंने ये इंटीजर हटा दिया और इधर मैं इसे मैं सेव करता हूँ और वापस से रन करता हूँ।
तो आप देख सकते हो मैंने इंटीजर नहीं, मतलब इनको बताया नहीं कि ये इंटीजर है। कभी भी कुछ भी चीज़ इनपुट ले रहे हो वो स्ट्रिंग फॉर्मेट में होती है, तो फाइव फोर सिक्स, तो ये इन्होंने स्ट्रिंग समझ लिया और इन दोनों को फाइव फोर सिक्स दोनों को नंबर को लिख के दे दिया। तो इस तरह आपको याद रखना। और इसमें एक चीज़ बेनिफिट मिलती है, जैसे कि आपको दो स्ट्रिंग को कंकेटिनेट करना, मतलब दो स्ट्रिंग को जोड़ना तो फंक्शन के थ्रू भी वो कर सकते हो। जैसे कि मैं इसे, ये नंबर है हमारा, पर मैं इसे अब स्ट्रिंग इनपुट करूँगा, मैं मेरा नाम इनपुट करूँगा, जैसे महेंद्र और लास्ट नेम सिंह, ये मैंने इनपुट किया तो महेंद्र सिंह ये दोनों स्ट्रिंग को मुझे जोड़ के मिल गया। तो इस तरह फंक्शन वर्क करता है, बहुत ही सिंपल था, तो आपको समझ में आ गया रहेगा। तो ये आपको लगता रहेगा ये एडिशन का तो छोटा सा फंक्शन है, पर आप आगे जाके जब बड़े-बड़े प्रोग्राम बनाओगे तो बहुत ही बड़े-बड़े फंक्शन रहेंगे। जब प्रोग्राम के हिसाब से आपका खुद का दिमाग चलेगा और आप इसे छोटे-छोटे फंक्शन क्रिएट, तो आप फंक्शन क्रिएट करके अलग-अलग फाइल में रख दोगे तो बार-बार आपको प्रोग्राम में उसे बस कॉल करना पड़ेगा। जैसे कॉल करना क्या होता है, जैसे मैंने add, add of two number, तो ये मैंने कॉल किया है, आप देख सकते हो एडिशन ऑफ टू नंबर ये मैंने कॉल किया। और इसका ज़रूरी नहीं कि इतना बड़ा नाम लेना है, आप छोटा नाम भी रख दीजिए, बस आप इनबिल्ट जो फंक्शन है वो नहीं रख सकते हो। जैसे कि इधर मैं ना मिनिमम नाम नहीं रख सकता हूँ क्योंकि ये इनबिल्ट फंक्शन ऑलरेडी है, तो आपका एरर आएगा, तो इसे मैं मिनिमम नहीं रख सकता हूँ या फिर मैक्सिमम नहीं रख सकता हूँ, ऐसा आप इनबिल्ट नाम नहीं रख सकते हो, आपका फिर एरर आएगा। तो आपको कुछ अलग नाम रखना पड़ेगा। तो कभी भी आप नाम रखिए उसके बीच में एक अंडरस्कोर लगा दीजिए, जैसे सम, सम लेके अंडरस्कोर टू नंबर, ऐसा कभी भी आप फंक्शन क्रिएट कीजिए तो जिससे आपको कभी भी एरर नहीं आएगा। नहीं तो इनबिल्ट भी काफ़ी फंक्शन है पाइथन के अंदर। तो इस वीडियो में बस इतना है, और भी चीज़ जानेंगे हम फंक्शन के बारे में। तो ये तो इंट्रोडक्शन था। तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ये सोर्स कोड भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बेसिक से लेके एडवांस पाइथन प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो याद वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.